देखिए भैया, पहले भी नहीं देखता था मैं, अब भी नहीं देखता, लेकिन ज़रूरी पड़ा कुछ क्लिप्स वगैरह देखना क्योंकि बहुत ज़्यादा चर्चा में है ये वाला विषय, तो मैंने सोचा क्यों ना अपने दिल की बात मैं भी कर दूं। नमस्कार, हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। आप सभी का स्वागत है आपके खुद के यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Chacha ka Radio. मैं नितिन हूं, यहां से अपने दिल की बात करने आता हूं, कभी आर्टिकल बताने आता हूं, कभी अपनी वो राय बताने आता हूं जो कि आप लोगों को भी आगे चलकर थोड़ा सा फायदा करवा सकती है। जैसे मैंने बहुत सारे लोगों के आदि पुरुष देखते वक्त जो पैसे खर्च होते वो बचा लिए, उसका मुझे बहुत ज़्यादा गुमान है, खुश हूँ, बहुत प्यार आ रहा है अपने ऊपर कि मैंने बहुत सारे लोगों के ढाई सौ, तीन सौ, पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार बचा लिए, मैं बहुत खुश हूँ। फिलहाल आज जो मैं बात करूंगा puneet superstar के बारे में बात करूंगा। मेरे भाई सबसे पहले सैल्यूट है तुझे मेरे भाई, सैल्यूट। ये वो बंदा है जिसने Big boss में इतिहास रच दिया। Big boss जब तक चलेगा, पता नहीं कितना और चलेगा, क्योंकि बड़े चैनल पे से तो वहां से तो, तो ठीक है, तू टीवी पे लायक नहीं, तू वहीं चल, तो ऐसा तो खैर इनके साथ हो ही चुका है। आगे जब तक चलेगा इतिहास गवाह है, हर किसी को पता चलेगा कि कोई puneet superstar आया था जिसने 24 घंटे में Big boss में लात मारकर अपने घर के लिए रुख कर लिया। मेरे भाई कमाल कर दिया। देखिए कुछ बातें, Ajay Jadeja और सचिन तेंदुलकर में फर्क है, वो यहां भी दिख गया। सचिन कभी किसी की बेइज्जती नहीं करते, ना कभी करी, मतलब वो तो क्रिकेट की फील्ड पर होते हैं तो भी किसी बॉलर ने उन्हें आउट कर दिया उसकी भी बेइज्जती नहीं करी, किसी को चौका छक्का मार दिया उसकी भी बेइज्जती नहीं करी। तो तेरे को तो वैसे भी नहीं पूछ रहा Ajay Jadeja को, है ना सचिन भाई, तेरे को वैसे भी नहीं पूछ रहा है। लेकिन देखिए पुनीत भाई, तुम कितना भी बहुत तेजी से छप रही है और वो सब कुछ बोल लो, ठीक है, लेकिन जो तुम्हारे चेहरे पर एक मासूमियत है, एक बालक वाला मन है ना, मन में जो तुम्हारे अंदर है, उसे नहीं छुपा पाओगे मेरे भाई। क्योंकि जब तुम्हें सभी ने, जनता ने प्यार देकर सेकंड नंबर पर बैठाया, वो चेहरे पर तुम्हारी खुशी अलग थी। लेकिन जब Ajay Jadeja ने ये बताया कि भाई तुम्हारे को यहाँ पर हम सभी ने मिलकर जो एक स्थान दिया है वो वो स्थान है जो कि सचिन तेंदुलकर का है, यानी 10वां नंबर, ठीक है। वो आंखों में जो तुम्हारे आंसू हैं ना उस वक्त, जो तुमने बखूबी छुपा लिए, मेरे भाई आपको जो पसंद करते हैं वो देख चुके होंगे कि तुम्हारे साथ गलत हुआ है। इनको ये बोलना कि हम इसके साथ एडजस्ट नहीं कर पाएंगे, इससे पता पड़ता है कि कहीं ना कहीं उन्होंने अपने आप को बहुत ज़्यादा सुपीरियर मान लिया, बहुत ज़्यादा हाईली मतलब स्टेटस वाले लोग वो होते हैं ना, वीआईपी लोग, जो कि मतलब कि बस ओ my God <laughs> ऐसे टाइप के जो है, उन्होंने ये दिखा दिया कि भाई तू एक आ, छोटे तबके का आदमी है, तू हमारे लेवल का नहीं है। तो इन भाई साहब सभी के लिए, और जो बुजुर्ग आंटियां हैं जो कि अभी सोच रही हैं कि हम 16-17 साल की ही दिख रही हैं, मतलब झुर्री पे परत भी आ गई है, लेकिन अपने आप को कम नहीं समझेंगी। हाँ, झुर्रियों पे भी परत पे परत आ गई है। आप समझ रहे हो किसके बारे में बात कर रहा हूं? झुर्री एक आती है तो बुजुर्ग दिखने लगते हैं। अब सोचिए झुर्री की भी झुर्री आ गई है तो कितनी बड़ी बुजुर्ग हुई है ना। मतलब भगवान से 2-4 साल छोटी ही होगी। भगवान क्यों, मैं तो भूत प्रेत कहूं इसे, क्योंकि बिना मेकअप के देख लो तो बच्चा 2 दिन खाना ना खाए। अरे खाने की बात छोड़ो, बच्चे का वॉशरूम जाना बंद हो जाए, हाँ फिर होगी नहीं ढंग से। मम्मी आ नहीं रही, जोर लगा रहा हूँ, मम्मी आ नहीं रही, क्या देख लिया बिग बॉस में, उस आंटी को देख लिया। बच्चों को खाना छोड़ो, होना बंद हो जाता है, इतने भयानक चेहरे हैं बिना मेकअप के देख लो तो। खैर वो बात तो हटाइए, क्योंकि सीरत नहीं सूरत देखो, सूरत नहीं सीरत देखो, ऐसा चलता है। लेकिन पहले दिखती सूरत ही है, सीरत को कचार डालोगे, पहले दिखेगी तो सूरत ही। खैर इन सभी ने कुछ ऐसा कहा, डिसाइड करा, या एक को छोड़कर, वो जो एक यूट्यूबर है, है ना, उसको छोड़कर एक तरह से तुम्हारे को सभी किनारे कर रहे थे। उसने एक तरह से सपोर्ट करा, दिल से सम्मान, क्योंकि भाई तुम और हम एक ही कश्ती में सवार हैं सभी लोग। लेकिन बाकी लोगों का ये कहना, और ये जो साइरस है, ये जो एक अलग गेम खेल रहा है वहां पर, मुझे नहीं समझ आता भैया। ये अपने आप बिग बॉस में आकर अपनी बेइज्जती, मतलब एक किसी का ना कोई स्थान होता है, बिग बॉस में आने के बाद उसके स्थान की धज्जियां उड़ जाती हैं सही में। ये ऐसी जगह, और हाँ पुनीत, मैं तुम्हारे को एक बात बोलूं, अगर तुम तक ये वीडियो पहुंच जाए किसी भी माध्यम से, छोटी सी क्लिप या पूरी वीडियो, अब बिग बॉस तुम्हारे घर आकर नाक रगड़ कर भी तुम्हें बुलाए तो मत जाना मेरे भाई, क्योंकि पहले तो इन्होंने थोड़ा सा तुम पर रियायत दिखाई और तुम इन पर भारी पड़ गए, सभी पर, सब पर भारी पड़ गए। मैं तो कह रहा हूं जो होस्ट है ना, एक बार
और कमेंट में मैं किसी की नहीं सुनता।
तुम उस पर भी भारी पड़ गए थे, तुम्हें पता नहीं है। हाँ हाँ, हकीकत में अगर वोटिंग करा ली जाए ना तो सलमान खान से 2-4 हजार वोट ऊपर ही जाएंगे तुम्हारे को। इस वक्त तुम्हारा ऑरा ये है। अगर बिग बॉस तुम्हारे घर आकर नाक रगड़ कर भी तुम्हें कहें कि भाई वापस चलो, तो मना कर देना, क्योंकि इंसान एक बार, एक बार तो ऐसे एक्सपीरियंस को ले सकता है जहां हाँ कुछ गलत हुआ, कुछ गड़बड़ हुई, लेकिन दोबारा जाओगे तो वो लोग बेइज्जती जानबूझ के करेंगे, तुम्हारा मजाक बनाया जाएगा। और हाँ, जीतने नहीं देंगे ये, क्योंकि तुम वैसे भी जीत चुके हो, जीत सकते हो, जीत जाओगे, मैं कह रहा हूं। और बोलो, बिग बॉस में अगर तुम रहोगे और जनता वोट करेगी तो बाकी कोई तुम्हें हरा नहीं सकता। लेकिन तुम देख चुके हो कि साफ साफ तुम्हारे मुंह पर, तुम्हारे सामने बेईमानी कर दी है, तुम्हें पैसों की जरूरत नहीं है, हैं, ऐसा बोला गया ना तुम्हें। और तुम्हारे कंटेंट को क्या क्रिंज और क्या बोल रहा था वो, वो जिसके गाने सभी को पता है कैसे होते हैं, भाई ये गाने, चिल्लाना और अब भाई ये क्या है, इनमें फ़र्क होता है। गाने किशोर कुमार हैं, मोहम्मद रफ़ी है, लता जी हैं और आज की डेट में भी बहुत सारे हैं। हाँ मतलब अगर ऑटो ट्यून हटा दो तो बहुत सारे में से थोड़े से ही रह जाएंगे, लेकिन हाँ ऑटो ट्यून वगैरह लगा के गाने थोड़े अच्छे बन जाते हैं। लेकिन ऐसे भी लोग गाने गाते हैं, मुझे पता नहीं था ये कौन है MC stan, लेकिन जब मैंने एक गाना सुना, गलती से वही देख लिया था मैंने, उसके अंदर ही पता पड़ गया कितना अच्छा कंटेंट है, है ना। वो तुम्हारे को क्या बोल रहा है कि पब्लिक बोलती है और मेरे को भी ऐसा लगता है बाबा। अरे तेरी लैंग्वेज कुछ तो चल मान लिया कि मुंबई का है, जिस तरफ का है वहां की तेरी लैंग्वेज अब तेरे में बस गई, लेकिन हर जगह अच्छी भी ना लगती है। ठीक है, थोड़ा सा आदमी को सुधार कर लेना चाहिए अपने आप को, उस चीज को ना दिखाकर ये नहीं सोचना चाहिए हम बहुत बड़े दिख रहे हैं। अगर MC stan और इसका पुनीत का अभी वोटिंग करा दो तो भाई साहब धज्जियां उड़ जाएंगी। अगर MC stan के फैंस इन्हें वीडियो को देख रहे हैं तो मैं गलत नहीं कह रहा हूं, करवा के देख लेना। मैं नहीं कर रहा यहाँ, मुझे फर्क क्या पड़ता है, कोई भी जीतो कोई भी हारो, लेकिन एक सच्चाई बता रहा हूं। वो आदमी Big boss जीत गया, फिर क्या करें? जितने भी लोग आज तक Big boss जीते हैं, कौन शिखर पर है, कौन शिखर पर है बताओ जरा एग्जाम्पल्स। एक मुझे लगता था जो कि कहीं पहुंच सकता है और वो पहुंच भी जाता, लेकिन ईश्वर ने कुछ और ही मंजूर कर दिया। मैं नाम नहीं लूंगा, ठीक है। अब पुनीत, घुमा फिरा कर एक ही बात बोलूंगा कि दोबारा से तुम्हारे को जाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जितने भी लोग वहां पर अभी एग्जिस्ट करते हैं, वो परत वाली आंटी या अंग्रेजी बोलने वाले लड़के, ठीक है, इनसे थोड़ी सी दूरी बनानी पड़ेगी, जो कि मुमकिन नहीं है। Big boss में इतने बड़े घर के अंदर ये कहीं ना कहीं तुम्हारे को पकड़कर, तुम्हारे साथ थोड़ी सी उल्टी सीधी बातें कर कर, बदतमीजी करके, तुम्हारे को हाइपर कर कर तुम्हारे बारे में एक नई और एक गलत और एक नेगेटिव इमेज दिखाएंगे। जो लोग तुम्हें पसंद करते हैं ना कि तुम बाहर गए, गाड़ी से निकल के गए और कीचड़ में लेट गए, या मुंह पर केक डाल लिया, या ऊपर तुम हल्दी का पानी डाल दिया, मैंने कुछ ये वीडियो देखी तुम्हारी, तुम्हारी इमेज जो एक देखकर लगता है ना, अरे यार ये क्या कर रहा है, फिर हंसी आ जाती है एक हल्की सी, है ना, वो बदल देंगे और तुम्हारे को एक तरह से राक्षस दिखाया जाएगा कि तुम हो ही गंदे। फिर तुम्हारी ये जितनी भी मेहनत है ना कि बच्चों को थोड़ा मदद करना या गरीबों को खाना बांटना, वैसे बांटते हम भी हैं, लेकिन हम वीडियो नहीं बनाते। मेरा हिसाब किताब अलग कि अगर कुछ दान पुण्य कर रहे हो, किसी की मदद कर रहे हो, तो दाएं हाथ को बाएं हाथ का नहीं पता पड़ना चाहिए। सबका अपना अपना हिसाब किताब होता है। तो मेरे भाई, ये सब लोग मिलकर तुम्हारे साथ ये एक नया गेम शुरू कर देंगे, जिसके अंदर सपोर्ट ये बाहर जैसे बैठे ना, एक बार में कमिटमेंट है, और वो Ajay Jadeja जैसे, ये सभी लोग, सलमान हो गए, Ajay Jadeja, मुझे नाम बोलने में कोई परेशानी नहीं, मैं सबका नाम बोलता हूँ यहाँ। ये लोग तुम्हारे को जीतने तो देंगे नहीं, लेकिन गेम बहुत बढ़िया खेला जाएगा, उसकी वजह से हो सकता है आगे चलकर तुम्हारे को ही थोड़ा सा डिप्रेशन महसूस हो जाए। तो मेरे भाई, जो कर रहे हो बेहतर कर रहे हो, ऐसे ही करते चले जाओ। ईश्वर बहुत ज़्यादा तुम्हें कामयाबी दे, तरक्की दे। तुम मुझे नहीं जानते, मैं भी तुम्हें नहीं जानता था, लेकिन मैंने कुछ क्लिप्स वगैरह देखी, कुछ रील्स वगैरह देखी, तो मैंने अपने एक फ्रेंड से पूछा, मैंने ये है कौन भाई, क्या हुआ इसके साथ? बताया Big boss में आए थे, ऐसे ऐसे हुआ, तो मैंने कुछ क्लिप्स वगैरह देखी।
भाई दिल दुख गया मेरे को, नहीं पता कि तुमसे क्या रिलेशन, क्या मेरे को एक तुम अपने भाई जैसे लगे, ठीक है। मुझे बड़ा अजीब लगा जिस तरह का तुम्हारा मजाक बनाया गया, क्योंकि ये जो बड़े लोग हैं ना, इनसे बर्दाश्त नहीं होता कि कोई छोटी जगह से कोई छोटा सा इंसान आकर इनके बराबर भी खड़ा हो जाए। इनसे आगे निकलना तो पॉसिबल कम हो पाता है, क्योंकि बॉलीवुड में बहुत सारे एग्जाम्पल हमने देखे हैं जो इनसे आगे निकल सकते थे, लेकिन उनका आज अता पता नहीं है। ये बॉलीवुड ना एक ऐसी दीवार है चार पांच लोगों ने जो बना दी है, जिसके अंदर जो इनका चमचा आएगा, चापलूस आएगा, वो तो टिक पाएगा, अपने मेहनत से जो आएगा वो कुछ दिन तो कर पाएगा, बाकी फिर हवा हो जाती हैं बातें। ज़्यादा बातें तो नहीं करूंगा क्योंकि पुरानी यादें ताज़ा हो जाएंगी। समझ गए मैं किसके बारे में बात कर रहा हूँ। वो लड़का आज कहाँ हो सकता था, लेकिन ईश्वर को कुछ और ही मंजूर, या कहूँ कि किसी और को कुछ और मंजूर। यहाँ से और कुछ नहीं बोल सकता, पता दुनिया को है, लेकिन जब तक सब के सामने सच ना आए तब तक झूठ को ही सच मानकर चलना पड़ता है। तो पुनीत, आखिरी में एक बात फिर से बोलूँगा मेरे भाई, बिग बॉस तुम्हारे घर आकर नाक भी रगड़ दे तो जाना मत। अगर ये वीडियो तुम तक पहुंची और उसके बाद भी तुम जा चुके होगे और तुमने नहीं देखी होगी ये वीडियो, तुम बिग बॉस में चले गए होगे, तो बाहर आकर ज़रूर देखना कि किसी नितिन ने एक बार ये बात बताई ज़रूर थी, हम देख नहीं पाए। अगर बाई चांस ऐसा होता है तो ध्यान रखिएगा, इस बार तुम्हारे को सपोर्ट और प्यार के साथ साथ अपने ऊपर कॉन्फिडेंस भी रखना पड़ेगा। बाहर से सपोर्ट दुनिया का है, लेकिन उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा, देख चुके हो तुम। दूसरे नंबर से तुम्हें दसवें पर कर दिया, तुम्हारी आंखों के सामने तुम्हें नीचे लाकर रख दिया, कुछ नहीं कर पाए ना, क्योंकि ये इनका बनाया हुआ खेल है। खेलोगे तुम, लेकिन खिलाएंगे ये लोग। तुम्हारी क्लिप्स अच्छी वाली हटा दी जाएंगी और जब हम सबको दिखाई जाएंगी तो वो तुम्हारा एक गलत, भयानक और भयंकर चेहरा दिखाया जाएगा, तुम्हारी इमेज को ख़राब किया जाएगा। तुम्हारे ये जो फैंस हैं ना बाहर, ये तुमसे नफरत करने लग जाएंगे, तुम्हारी इमेज ऐसे पोर्ट्रे करी जाएगी। खैर, मेरा समझाने का एक मकसद इसलिए भी था कि मुझे बस एक वो चेहरा जो कि जब तुम्हें उन्होंने दूसरे नंबर से दसवें पर करा और कहा कि तुम्हें पैसे की भी ज़रूरत नहीं है, वो चेहरा मेरी आंखों के सामने रह गया जो तुम्हारा था उस वक्त, जो कि तुमने आंसू रोक रखे थे मेरे भाई। सिर्फ उसी वजह से ये मैंने पूरी दस ग्यारह मिनट की वीडियो बना दी। बाकी आप लोग मुझे क्या कहते हो, क्या समझते हो, नहीं पता। मेरा अपने आप ही ये मन कर गया कि इस बारे में एक वीडियो बनाई जाए। इंसान की बेइज्जती बड़े लोग कर कर बड़े खुश हो जाते हैं। कौन है ये बड़े लोग, आते कहाँ से हैं? परत आ गई हैं झुर्रियों की, लेकिन आज भी मैं तो अभी बीए फर्स्ट ईयर में हूँ, मैं किसी के बारे में ऐसे ज़्यादा नहीं कहूँगा क्योंकि ऐसे में कहना फिर रोस्ट करना हो जाता है और अपना चैनल तो रोस्टिंग वाला है नहीं, लेकिन मैं फिर भी कर देता हूँ, ठीक है। तो मेरे भाई और उनके फैंस जितने भी हैं, भाई का मतलब मैं पुनीत से बोल रहा हूँ, ठीक है, वो एक बार कमिटमेंट का नहीं है भाई, मैं पुनीत को बोल रहा हूँ। तो मेरे भाई पुनीत, टेक केयर, महादेव बहुत कृपा करें भाई, और बहुत बड़े यूट्यूबर बन जाओ यार तुम, इंस्टा पर तुम छा जाओ, दुनिया के सामने तुम एक उभरता सितारा बनकर आओ, और ईश्वर कामयाबी दे, बहुत सारी कामयाबी दे। और ख्याल करो अपना, अपने परिवार का बहुत सारा ख्याल करो। तुम्हारे घर परिवार में सभी लोग प्राउड करते हैं तुम पर, क्योंकि तुम कहीं किसी स्थान पर पहुंचे हो, तो उस स्थान पर मेंटेन रहो। ऐसे लोगों के आगे झुकने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। So thank you so much for watching. मेरा नाम नितिन है, मुलाकात करूंगा एक अगली वीडियो में। हर हर महादेव, जय भोलेनाथ, धन्यवाद। और हाँ, आप सभी से एक बात कहना चाहता हूँ, क्या ये वीडियो बनाकर मैंने गलती करी या मुझे इस तरह की वीडियोस, इस तरह के सपोर्ट करने चाहिए? इसलिए नहीं कि वो यूट्यूबर है, सोशल मीडिया से है, मैं भी वहीं से हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है। बस एक इंसानियत के नाते मैंने वीडियो बना दी, जबकि वो मुझे जानता भी नहीं होगा ऑफ कोर्स, या हो सकता है कभी कभार कोई गलती से हमारी वीडियो देख लियो, मैं भी नहीं जानता था। बहुत बड़ा है यूट्यूब और ये इंस्टा, एक दूसरे को नहीं मिल पाते, नहीं जान पाते, बहुत सारे हुनरदार एक दूसरे को नहीं जान पाते, लेकिन जब जो चीज़ सामने आए एक दूसरे का सपोर्ट करना ज़रूरी होता है मेरे भाई। पुनीत, अपना ख्याल रखना मेरे भाई, और जो तुम कर रहे हो करते चलो, ईश्वर खूब कामयाबी दे। धन्यवाद।